इसमें अधिकतर खास करके बीजेपी का बीजेपी का अधिकतर मंत्री 80 परसेंट मंत्रियों ने पैसा लिया, ट्रांसफर बोलता डट के लिया पैसा, ना पोस्टिंग कर रहा हो रहा है, उसको बुला बुला खबर करवा के और ये करवा के सबसे वसूला गया पैसा। JDU में तो थोड़ा Nitish जी का नियंत्रण है मंत्रियों पर, दूसरे पार्टी से आए हैं उनके बारे में हमको पता चला कि कितने अभियंता सीनियर से लेके और सुपरिटेंडेंट इंजीनियर तक कितने लोगों से भरपूर पैसे का दोहन। इस पर चाहिए भाजपा के मंत्रियों को तो केंद्र को चाहिए, ऐसे ऐसे लोगों को मंत्री बना दिए हैं कि जो कोई डर भय नहीं है, अपने हाईकमांड का डर भय नहीं है, छूट के पैसा ले रहे हैं, एक एक लोग जान रहा है कि पैसा ले रहे हैं। इसलिए उन लोगों को कम से कम केंद्र को चाहिए इस पर कार्रवाई करनी चाहिए, इस पर जांच करनी जांच करनी चाहिए। ना ना
भारतीय जनता पार्टी का अंतरकला अब सुर्खियों में है और आरोप जो है ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू ने अपने पार्टी के ही नेताओं के ऊपर लगाया है, मंत्रियों के ऊपर लगाया है।
हाँ, वो में आ रहा है कि उन्होंने बोला है कि बयालीस करोड़ रुपया नागेंद्र जी,
सर, जो बड़ा आरोप आप लगा रहे हैं, क्या इसके सबूत भी हैं?
अरे सबको किस चीज़ का सबूत?
भ्रष्टाचार का अपने ही पार्टी के नेताओं
अरे जानकारी बहुत लोग उससे जानकारी दे रहे हैं, जानकारी तो सब लोग जानता है, इसमें सबूत की क्या जरूरत है। इसमें सबूत उसको भाजपा का ही है, तो ऑडियो सबूत है उसका, ऑडियो में उसको हम तो जांच करने के लिए कह रहे हैं कि सही है कि गलत है। तो अभी हम नहीं जानते हैं कि कौन कौन नाम बोल दिए एक बार कि नाम हमको नहीं बतलाएंगे किसी का।
कौन कौन लोग संलिप्त, तो कितने का घपला लग रहा है ये?
अब बयालीस करोड़ का तो ऑडियो नहीं सुने हो, ऑडियो ऑडियो बयालीस करोड़ का तो ऑडियो में आ ही रहा है, बाकी बाकी तो जांच के विषय है कि कितना और ज़्यादा होगा।
या अपने ही पार्टी के नेताओं पर, मंत्रियों पर आरोप लगा रहे हैं, सदस्यता जाने की डर नहीं लग रही?
आरोप इसमें सदस्यता से क्या मतलब है? इसमें इसमें कानून कानून सम्मत कुछ पढ़ना चाहिए।
हाँ, पार्टी के खिलाफ आप बोल रहे हैं,
पार्टी के खिलाफ नहीं ना हुआ ही, पार्टी के तो पक्ष में हुआ, पार्टी के पक्ष में हुआ है। सदस्यता से पार्टी के भ्रष्टाचार पर आरोप लगाएगा आरोप कोई मानते ये पर पार्टी का खुद पदाधिकारी ना ऑडियो जाहिर ये किए हैं, उन्हीं का ना ऑडियो वायरल हुआ है।
बीजेपी के ही लोग हैं या JDU के भी इस भ्रष्टाचार में?
किस चीज़ में? हम तो बीजेपी के, हम तो एक आध बतलाए ना, अभी तो नहीं सुने इतना देर में, एक आध मंत्री तो JDU के हैं, बाकी सब अधिकतर तो बीजेपी के हैं।
आगे क्या मांग करते हैं पार्टी अलग?
हम आगे के साफ सुथरा इस पर ये करके जांच करके साफ सुथरा पार्टी बने, यहाँ संगठन मजबूत हो, साफ सुथरा पार्टी बने, साफ सुथरा मंत्रिमंडल हो।
बर्खास्त कर देना चाहिए ऐसे मंत्रियों को।
अब वो तो जो ये हम बतला दिए, अब जो केंद्र सरकार जो करना है, हाईकमान को जो करना है अपना निर्णय ले उसमें।
हाईकमान को जो निर्णय लेना हो वो फैसला करे। बहरहाल ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू ने अपने पार्टी के कई मंत्रियों पे, कई विधायकों पर बड़ा आरोप लगाया है कि एक बड़ा भ्रष्टाचार Bihar में हुआ है। बात अगर ट्रांसफर-पोस्टिंग की भी की जाए तो इसको भी लेकर उन्होंने आरोप लगाया है कि बड़े पैमाने पर लोगों से पैसे लेकर ट्रांसफर-पोस्टिंग की गई है।
हालांकि इन्होंने साफ तौर पर कहा कि जो फैसला है वो आला कमान करे और जो Bihar की कैबिनेट है उसे साफ सुथरा करे। साफ तौर पर ज्ञानेंद्र कुमार सिंह का कहना है कि जिस तरीके से मंत्रिमंडल में लोगों ने भ्रष्टाचार फैलाया है, ऐसे में सबसे पहले इसे साफ सुथरा करने की आवश्यकता है। आप बने रहे First Bihar Jharkhand के साथ, खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा।